Hello everyone, welcome to School Raj Theory. तो आज हम देखेंगे class third to fifth English का गृह कार्य, जो कि स्माइल ऑनलाइन क्लासेस के द्वारा अध्ययन सभी विद्यार्थियों को उनकी कक्षा के अनुसार दिया जा रहा है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। यह गृह कार्य दिनांक 16 दिसंबर 2020 का है। यहाँ एक स्टोरी लिखनी है जो कि है द thirsty crow. इन पिक्चर्स को देख के हमें स्टोरी की एक कल्पना करनी है और यहाँ लिखना है उनको। जैसे जो फर्स्ट है पिक्चर, उसको देखकर क्या लग रहा है कि a crow was very thirsty. एक क्रो है जो कि बहुत ज्यादा थर्स्टी यानी कि प्यासा है। तो इसी तरह से जो अन्य पिक्चर्स हैं इनके नीचे भी हमें स्टोरी की लाइन इनके हिसाब से लिखनी है। तो स्टार्ट करते हैं। तो नेक्स्ट पिक्चर में क्या लग रहा है, he saw a water jug, उसने एक वाटर जग देखा। नेक्स्ट पिक्चर में क्या लग रहा है कि उसने उस वाटर जग में देखा तो उसमें बहुत कम पानी था। There was a little water in the pot. Next picture है he thought of a plan, उसे क्या सूझा, एक आइडिया सूझा, एक प्लान सूझा। तो जो नेक्स्ट पिक्चर है उसमें क्या लग रहा है, he started picking up the stones one by one, उसने एक के बाद एक पत्थर उठाकर जो जार है उसमें वह डालने लगा उनको। नेक्स्ट पिक्चर में क्या है, the water level in the pot came up. तो क्या हुआ, जो उस जार में जितना कम पानी था वो उन स्टोन्स को डालते हुए क्या हुआ, अप होता गया। तो उसने कौवे ने क्या किया, the crow drank the water. तो वो वाटर जो है वो उसकी पहुंच तक था, तो उसने क्या किया, उस जार से पानी को पी लिया। His plan had worked, उसका प्लान सक्सेसफुल हुआ और जो क्रो है वो बहुत ज्यादा खुश हुआ। तो ये तो हमने पिक्चर्स को देख के स्टोरी लिखी, अब हमें प्रॉपर स्टोरी लिखनी है द thirsty crow. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। One hot day a thirsty crow flew all over the fields looking for water. For a long time he could not find any. He felt very weak, almost lost all hope. Suddenly he saw a water jug below the tree. He flew straight down to see if there was any water inside. Yes, he could see some water inside the jug. The crow tried to push his head into the jug. Sadly, he found that the neck of the jug was too narrow. Then he tried to push the jug to tilt for the water to flow out, but the jug was too heavy.
The crow thought hard for a while, then looking around it, he saw some pebbles. He suddenly had a good idea. He started picking up the pebbles one by one, dropping each into the jug. As more and more pebbles filled the jug, the water level kept rising. Soon it was high enough for the crow to drink. His plan had worked. तो ये था क्लास थर्ड टू फाइव का गृह कार्य। हम आगे भी इसी तरह अन्य गृह कार्य देखेंगे, तो जुड़े रहिए School Raj Theory चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।